Hello dear friends, so once again welcome back to my YouTube channel Sudhir Defence Academy. प्यारे साथियों, आप सभी का बहुत बहुत आभार and very good morning to all of you guys. यहाँ थोड़ा सा एक ये 10 मिनट का वीडियो आपके लिए, उन सभी बच्चों के लिए जो पहली बार ट्वेल्थ करके आए हैं और जो तैयारी कर रहे हैं और जो एग्जाम देने जा रहे हैं इस बार airforce Agniveer 2023 intake zero first 2023 का जो एग्जाम देने जा रहे हैं, उनके लिए बहुत ही शॉर्ट वीडियो और बहुत ही इफेक्टिव वीडियो फर्स्ट अटेम्प्ट में आपको किस तरह से क्लियर करना होगा, क्या बेस्ट स्ट्रेटजी होनी चाहिए प्यारे बच्चे, उसके लिए तो एक बार ध्यान से इसको आपको देखना होगा वीडियो को। मैं यहाँ बात करने वाला हूं बहुत ही इफेक्टिव और वैलिड पॉइंट्स के साथ में। 18 जनवरी, 18 जनवरी को आपका पेपर है, आप सभी को पता है। आज से लगभग 40 और 45 डेज रिमेनिंग है प्यारे बच्चे, 40 से 45 दिन बचे हुए हैं एग्जाम में, और हम लोग अभी भी किस तरह से प्रिपरेशन कर रहे हैं आपको एनालिसिस करना होगा। मैं यहाँ बताने जा रहा हूं अपनी प्रिपरेशन को एकदम बूस्ट करने के लिए किस तरह से आपको प्रिपरेशन को एक नया मोड़ देना होगा। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात यह है कि हम लोग एक ही गलती करते हैं। बहुत सारे मेरे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका स्कोर जो कट ऑफ गई थी उससे बहुत ज्यादा आया, लेकिन वो किसी न किसी एक सब्जेक्ट में और सेक्शनल कट ऑफ को क्लियर नहीं कर पाए। इसका मतलब यह हुआ कि हमें प्रत्येक सब्जेक्ट पर अभी टाइम है फोकस करने का, स्पेशली वो सब्जेक्ट जो आपका वीक है। जैसे फिजिक्स में पिछली बार लेवल बहुत हाई था, टेक्निकल की बात करूं तो रीजनिंग का लेवल ठीक था, रागा अच्छे लेवल की थी वो भी। आपका कौन सा पोर्शन वीक है प्यारे बच्चे, इस टाइम जरूरी है वो सबसे उस पर ध्यान देने के लिए हर सब्जेक्ट पर फोकस करना पड़ेगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। कुछ बच्चों का मैथ अच्छा होता है इसलिए वो मैथ को ज्यादा टाइम दे रहे होते हैं। यदि आप मैथ में अच्छा अचीव कर रहे हैं अच्छी बात है और अच्छा कर सकते हैं, लेकिन फिजिक्स में आपका लेवल लो है और उसको आप पढ़ भी नहीं रहे हैं और आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि देख लूंगा सेक्शनल कट ऑफ क्लियर हो जाएगी, तो वो भी पार नहीं होने वाली है। हर सब्जेक्ट पर 40 दिन रह गए लास्ट, बहुत ज्यादा टाइम नहीं है, बहुत जल्दी निकल जाएगा। एक्स और वाई डिसाइड करिएगा, अभी अभी डिसाइड करिए सच में यदि आपका सच में एक्स स्ट्रांग है या वाई स्ट्रांग है। प्लीज गाइस एक ही पर फोकस करिएगा, अदरवाइज कभी कुछ होने वाला नहीं है। सबसे बड़ी गलती यही मुझे लगता है कि शायद एक्स नहीं तो वाई, वाई नहीं तो एक्स, ऐसे पॉसिबल नहीं है। वाई में चार सब्जेक्ट हैं, non technical math, reasoning, GS and English. English common है। फिर वाई के एक्स के अलग सब्जेक्ट हैं, फिजिक्स हो गया, मैथ हो गया। एक साथ सिक्स और सेवन सब्जेक्ट, छह से सात सब्जेक्ट को कवर करना और उस पर भी पूरी तरह से कमांड ना हो और एक साथ कवर करना, यह बहुत बड़ी बेवकूफी होती है। सबसे बड़ी बेवकूफी जो मुझे लगती है एक नए एस्पायरेंट्स के लिए जो पहली बार एग्जाम देने जा रहा है। हाँ, अगर आप सच में दोनों में स्ट्रांग हैं, आप कर सकते हैं, आपने अचीव किया है स्कोर के सर लगभग मैं कर लूंगा दोनों में, कोई बुराई नहीं है तैयारी करने में। लेकिन उन सभी बच्चों के लिए जो पहली बार एग्जाम देने जा रहे हैं, प्लीज आप डिसाइड करिए कि आपका कौन सा पोर्शन स्ट्रांग है, I mean ex science stream और other than science stream. Okay, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यही सबसे बड़ी गलती होती है जिसमें बंदा मात खा जाता है। उसे शायद ऐसा लगता है कि अरे यार शायद तुक्के से बाई निकल जाएगा या शायद एक्स भी निकल जाएगा। ऐसा कभी हो नहीं सकता। नेगेटिव मार्किंग है, कभी चीजें काम नहीं करती। सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन में जहां पर एक ऑनलाइन एग्जाम हो आपका। सबसे बड़ी बात है इंग्लिश कॉमन है। इंग्लिश एक ऐसा सब्जेक्ट है जो मुझे लगता है कि स्कोरिंग सब्जेक्ट है। सच बताऊं तो 20 में से जो पहली बार एग्जाम दे रहा है इजिली 15 प्लस लाए जा सकते हैं। मैं पिछले चार छह इंटेक की बात करूं तो कभी ऐसा पेपर नहीं आया कि जिसमें बच्चों के नंबर नहीं आए। मेरे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनके 20 आउट ऑफ 20, आपको बिलीव नहीं हो, 18 प्लस बहुत बच्चों के थे, 17 प्लस। एक अच्छा बंदा जो स्कोर पहले वो नहीं कर पाता था, जिसके 12 और 13 आते थे इंग्लिश में, वही बंदा जब दो साल तैयारी करता है तो फिर वो 20, 18 आउट ऑफ 20 गेन कर रहा है। तो उस चीज को आप पहले ही समझ लीजिएगा। इंग्लिश में आपको पैसेज को नहीं छोड़ना है। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन तीन से चार नंबर का पैसेज आएगा। यदि आप पैसेज की प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं तो आप गड़बड़ कर रहे हैं। आपको वोकेबलरी नहीं छोड़ना है, पढ़ना पड़ेगा। वोकेब और पैसेज को मिला के आठ नंबर पहुंच रहे हैं, बीस में से आठ ही निकाल रहे हैं तो बारह नंबर रह जाएंगे, उसमें स्कोर करना उतना आसान नहीं है। और इसीलिए आपको इंग्लिश पर बहुत फोकस करना होगा, क्योंकि स्कोरिंग सब्जेक्ट है प्यारे बच्चे। आपकी जो ओवरऑल कट ऑफ होगी उसको रीच करने में बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट चीज जो इस टाइम बची है, चालीस दिन मॉक टेस्ट। मैं बार बार बोल रहा हूं मोस्ट इंपोर्टेंट। अभी भी जो मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे हैं, दिन में कम से कम दो मॉक टेस्ट, वो इस रेस से बाहर है। मैं फिर बता रहा हूं, चाहे कंपटीशन हल्का हो, चाहे बच्चों की संख्या कम हो, चाहे एप्लीकेशन फॉर्म कम भरे गए हैं, जगह उतनी ही है। इसीलिए मैं बोल रहा हूं जो अभी भी मॉक टेस्ट नहीं लगा रहे हैं, बहुत बड़ी गलती है। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इफेक्टिव, सबसे ज्यादा कारगर चीज जो होगी वो आपका मॉक टेस्ट होगी। जेन्युइनली मॉक टेस्ट लगाइए, टाइम लिमिट के साथ मॉक टेस्ट लगाइए, कितना एक्यूरेसी आ रही है, कि टाइम मैनेजमेंट इसी को बोला जाता है कि आप कितनी जल्दी कितना गेन कर पा रहे हैं, और आपको एक डर खत्म हो जाएगा कि हाँ मैं किसमें मेरा स्कोर वीक आ रहा है और कहां मुझे चीजें काम करनी है। मॉक टेस्ट कम से कम दिन में दो बार, सुबह और शाम कभी भी लगाइए। लेवल के मॉक टेस्ट लगाने में ये नहीं कह रहा बहुत आईआईटी के या एनडीए के मॉक टेस्ट लगाइए आप। जो मॉक लेवल है दिया गया, बहुत सारे ऐप्स अवेलेबल है मॉक टेस्ट के, मैं आपको पीडीएफ डाल दूंगा उस पर भी Telegram Channel पर मॉक टेस्ट की। मॉक टेस्ट लगाने हैं मोस्ट इंपोर्टेंट, आपको समझ लीजिएगा, मैं बार बार इसको रिपीट कर रहा हूं। सेल्फ रिवीजन, हाँ कुछ बच्चे ऐसे हैं जो पढ़ रहे हैं बहुत अच्छा, गलत नहीं है, कोचिंग से, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से, जहां से आपको सूटेबल लग रहा है, ऑफलाइन और ऑनलाइन। लेकिन एक गलती जो सबसे बड़ी है, हम पढ़ते जा रहे हैं, पढ़ते जा रहे हैं, लेकिन चीजों का शायद बस एक बार मैंने रिवीजन देखा भी नहीं अभी तक। जो मैंने एक बार कंसेप्ट पढ़ लिया, मैंने अलजेब्रा पढ़ा या मैंने मैथ पढ़ा, कुछ भी पढ़ा, मैंने फिजिक्स में इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ी, बस मैंने एक बार पढ़ी, आगे बढ़ गया और अभी आगे बढ़ता ही जा रहा हूं। सिलेबस को पूरा करने के चक्कर में पीछे की चीजें बिल्कुल एक बार भी देखी नहीं है और इसीलिए मुझे लगता है कि जो आपने पढ़ा है उसका भी मुश्किल से 20% ही फायदा होने वाला है, बाकी सब खत्म हो जाएगा पेपर के टाइम पे। Revision is the master key, आप समझ लीजिए। To read a book 10 times is far better than to read 10 books simultaneously. आप समझ सकते हैं, एक किताब को आप 10 बार पढ़ते हैं, आपके दिमाग में छप जाती है, कहीं से कुछ भी आ जाए, बजाय उसको एक बार पढ़ने के उतना समझ में नहीं आ पाता। जितना पढ़ रहे हो प्लीज सुबह 4 बजे जगो, शाम को पढ़ो, रात को जहां जब पढ़ना हो, आप रिवीजन नहीं कर रहे हैं, चीजें आपके हाथ से बाहर हो जाएंगी। आपके साथ एग्जाम में क्या होता है, आप सच बताइएगा, आपके साथ होता है कि सर मैं पढ़ के गया था लेकिन उस टाइम दिमाग में मेरे क्या हुआ, स्ट्राइक नहीं हुआ क्वेश्चन, सर पता नहीं बाद में मैंने जब पछतावा हुआ कि अरे ये तो मुझे आता था। ऐसा क्यों होता है पता है आपको? क्योंकि वो कंसेप्ट अच्छे से आपके दिमाग में बैठ नहीं पाया और उस टाइम एग्जाम के टाइम पर उतना जल्दी स्ट्राइक नहीं कर पाया। ठीक है, फिजिक्स चाहे वो जीएस और जीके हो, चाहे वो रागा हो, नॉन टेक्निकल या इंग्लिश हो, सबको मैंने पहले ही रिपीट कर दिया, डिसाइड कर लीजिए एक्स और वाई। अभी भी मैं बोल रहा हूं जिनका बहुत ज्यादा स्ट्रांग है दोनों, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन थोड़ा भी यदि वीक पोर्शन है कि सर मुझे नहीं लगता कि टेक्निकल में मैं पास हो पाऊंगा या नॉन टेक्निकल, छोड़ दीजिए, टाइम नहीं है, 40 दिन है, और नहीं तो अगले साल का फिर वेट करिए। मैं बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं, ऐसे अपने दिमाग से या केवल सोचने से एग्जाम नहीं निकले जाते। सेक्शनल कट ऑफ, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने ओवरऑल कट ऑफ में पिछली बार मार्क्स बहुत गेन किए, लेकिन वो सेक्शनल कट ऑफ को क्लियर नहीं कर पाए, कहीं ना कहीं किसी सब्जेक्ट में फेल हो गए। आपको सबसे पहली सीढ़ी है सेक्शनल कट ऑफ और उसके बाद आती है सीढ़ी ओवरऑल कट ऑफ। आपके नंबर है 40, कट ऑफ गई एक्स की 28, लेकिन आपके फिजिक्स में नंबर है 7.85। मैं सेक्शनल कट ऑफ पर अलग वीडियो लेके आने वाला हूं। पिछली बार मैंने पहले बता दिया था एग्जाम होने के बाद में कितनी कितनी रहेगी, और आप वीडियो देख लीजिएगा, यदि 1% भी उसमें चेंज आया होगा तो आप जो कहेंगे वो करने के लिए तैयार हैं। आपको पता है कि मैं जो भी बोल रहा हूं सारी चीजें बहुत वैलिडिटी के साथ में और बहुत ही एक्यूरेट, तुक्का नहीं दे रहा हूं कि एक बार मैंने तुक्के से बोल दिया और सही चली गई। 10 बार तुक्के से सही नहीं जा सकती हैं चीजें, ठीक है, तो आप उस पर थोड़ा समझिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अभी की अभी तुरंत। जीडी के लिए अभी टाइम वेस्ट मत करिए। हाँ ये अच्छी बात है, जिनको लगता है कि रिटर्न, फिर भी मैं कहूंगा चाहे आपको लगता है 100% कि रिटर्न क्लियर है सर।
लेकिन अभी जो 40 दिन का टाइम है किसी भी चीज को करने के लिए, भले ही आपने 6 महीने पहले रिटर्न निकाल दिया हो, लेकिन अभी दोबारा से उस पर एक बार रिवीजन जरूरी है। अभी से पूरा टाइम groupdiscussion में वेस्ट मत करिए। आपको पढ़ रहे हैं, घंटे पढ़ लीजिए, डेढ़ घंटे पढ़ लीजिए, देख लीजिए इंट्रोडक्शन किस तरह से बोलना है, टॉपिक्स को एक बार देख लीजिए, कंटेंट देख लीजिए। मैं और पढ़ा दूंगा सारे टॉपिक्स बाकी यूट्यूब पर 10 तारीख से, और आप उसके बाद आ जाइएगा। जीडी मेरे ऊपर छोड़ दीजिएगा, सुबह से शाम तक जीडी की क्लास चलेंगे, कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं आने वाली है। बस केवल 10 से 15 दिन के लिए आप आ जाना, 100% आपका सिलेक्शन हो जाएगा, एक रुपए आपसे नहीं लूंगा सिलेक्शन नहीं हुआ तो। Final cut off, final cut off इस पर मैं बहुत जल्दी अभी आपको बता दूंगा स्कोर कितना करना है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि मैंने तैयारी करी, मेरे कट ऑफ गई एक्स में 28, मेरे नंबर भी आ गए 29, मैंने जीडी भी निकाला, मेडिकल भी निकाला, उसके बाद मैंने जब फाइनल कट ऑफ पीएसएल आई तो पीएसएल बढ़ गई कितनी, वो पहुंची 35 और मेरे नंबर थे 29। इसका मतलब मैं ये कहना चाहता हूं, पहले ही उतना स्कोर कर लीजिए रिटर्न में कि लास्ट तक आपको पीएसएल में निकलना बहुत ही ज्यादा दुखदाई होगा। बहुत बुरा लगता है जब आपने जीडी निकाला है, बहुत बुरा लगता है जब आपने मेडिकल क्लियर किया है, रीमेडिकल क्लियर किया है और उसके बाद आप पीएसएल में बाहर हो जाते हैं। प्यारे बच्चे, ये बहुत ज्यादा बुरा है, उन बच्चों से पूछिए, बहुत सारे मेरे स्टूडेंट जो इस चीज को देख चुके हैं अभी, जो बाहर हो गए, कि दो, उसका दुख क्या होता है। जीके और जीएस, ज्यादा टाइम वेस्ट मत करिए, 4 से 5 क्वेश्चन आएंगे जीके और जीएस, 4 से पढ़ना है, लेकिन लास्ट 6 मंथ का करंट, एक हिस्ट्री से, एक पॉलिटी से, इस तरह से कॉम्बिनेशन होगा, खेलों से संबंधित एक करंट से। 4 से 5 क्वेश्चन आएंगे, बहुत ज्यादा वेस्ट नहीं करना है, लेकिन हाँ लास्ट की 6 मंथ का करंट देख लेना है, जो मेजर इंसिडेंट हुए हैं, जो मेजर घटनाएं हैं। इंडिविजुअल कट ऑफ पर फिर मैं बोल रहा हूं, अलग से वीडियो आएगा, किसकी कट ऑफ कितनी जाने वाली है मैं बहुत एक्यूरेटली आपको बताऊंगा, एनालिसिस करके अच्छे तरीके से कि कट ऑफ कितनी रहेगी, इंडिविजुअल कट ऑफ कैसे आएगी, कितनी जाएगी हर सब्जेक्ट की। और इंपॉर्टेंट फिर से रिपीट कर रहा हूं, इंग्लिश हो या रीजनिंग और जीएस और नॉन टेक्निकल रागा पोर्शन हो या जीके जीएस या फिजिक्स या मैथ, कुछ भी है सारे सब्जेक्ट आपको इंडिविजुअली ये देखना पड़ेगा कि आपका वीक पोर्शन क्या है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, अभी जो सो रहे हैं आप तैयारी, बहुत बच्चे कैसे तैयारी कर रहे हैं, पढ़ लिया सुबह पढ़ लिया, 2 घंटे क्लास ले ली, ठीक है हो गया, अगले दिन फिर क्लास ले ली, ना कोई प्रैक्टिस पेपर ना कोई मॉक टेस्ट, जहां से क्लास ले रहे हैं उस टीचर ने बस ये बोल दिया कि ओके मैं करवा दूंगा, आप टेंशन फ्री हो गए। ऐसा होता नहीं है, सच्चाई है ये।
टीचर आपको बहुत अच्छा पढ़ा रहा होगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई भी हो, वो कोशिश करता है कि मैं बेहतर कंटेंट दे पाऊं, लेकिन कहीं ना कहीं गलती बस आपकी है कि जहां आप रिवीजन को नहीं समझ पाते हैं। सेल्फ स्टडी मतलब रिवीजन। लाइब्रेरी ज्वाइन कर लीजिए, घर में कोई ऐसा रूम देख लीजिए जहां आप चार से पांच घंटे टेबल पर बैठ सकते हैं और वहां मॉक टेस्ट लगा सकते हैं सुबह से शाम, और जो आप पढ़ रहे हैं पूरे दिन का उसको अच्छे से दो बार एक क्विक रिवीजन कर सकते हैं। कंसेप्ट बिल्कुल दिमाग में क्लियर होने चाहिए, डाउट या कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एंड मैं कोशिश करूंगा जल्द ही आपके लिए दो तीन इफेक्टिव वीडियो नेवी के ऊपर आने वाले हैं। तब तक के लिए thank you so much. I am really grateful to all of you for your continued support and love. Thank you so much. जय हिंद।